जस्टिस संजीव खन्ना बने देश के इक्यावनवें मुख्य न्यायाधीश। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दिलाई पद की शपथ। अगले साल तेरह मई तक है कार्यकाल। तेरह नवंबर से शुरू होगा हरियाणा विधानसभा का तीन दिवसीय शीतकालीन सत्र। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने कांग्रेस पर तंज कसते हुए कहा, विपक्ष अपना नेता ढूंढे। प्रदेश के खेल मंत्री गौरव गौतम ने पलवल में आयोजित पारितोषिक वितरण समारोह को किया संबोधित। कहा, बच्चों को शिक्षा के साथ साथ सामाजिक ज्ञान की भी है आवश्यकता। और हरियाणा सरकार ने राज्य में पंजीकृत वाहन स्क्रैपेज एवं रीसाइक्लिंग सुविधा प्रोत्साहन नीति 2024 की अधिसूचित। उद्योग मंत्री राव नरवीर सिंह ने कहा, पर्यावरण में होगा सुधार। नमस्कार, मैं भानुप्रिया। अब समाचार विस्तार से। देश को आज नए प्रधान न्यायाधीश मिल गए। जस्टिस संजीव खन्ना को आज राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने इक्यावनवें प्रधान न्यायाधीश के रूप में शपथ दिलाई है। राष्ट्रपति भवन में ये समारोह आयोजित किया गया। जस्टिस संजीव खन्ना अब 13 मई 2025 को इस पद से सेवानिवृत्त होंगे। तत्कालीन सीजेआई जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ की ओर से भेजी गई सिफारिश को मंजूर करते हुए 24 अक्टूबर को राष्ट्रपति ने जस्टिस संजीव खन्ना को भारत का इक्यावनवां प्रधान न्यायाधीश नियुक्त किया। जस्टिस संजीव खन्ना को 18 जनवरी 2019 को सुप्रीम कोर्ट का जज नियुक्त किया गया था। इससे पहले वो 2005 से 2019 तक दिल्ली हाई कोर्ट में जज रहे। सुप्रीम कोर्ट में अब तक लगभग 117 मामलों में वो फैसला लिख चुके हैं। साथ ही वो अहम मामलों में फैसला देने वाली सुप्रीम कोर्ट की कई बेंच का हिस्सा भी रहे। 2019 में वो पांच जजों की संविधान पीठ का हिस्सा थे, जिसमें कहा गया था कि कई मामलों में सीजेआई का ऑफिस में भी सूचना के अधिकार के दायरे में आता है। जस्टिस संजीव खन्ना पांच जजों की उस संविधान का हिस्सा थे जिसने 2023 के फैसले में जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने के केंद्र के फैसले को संवैधानिक करार दिया था। 2024 में बहुमत की राय से सहमति जताते हुए जस्टिस संजीव खन्ना ने भी इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम को असंवैधानिक करार दिया। 2024 में जस्टिस खन्ना की अध्यक्षता वाली खंडपीठ में से सौ फीसदी वीवीपैट वेरिफिकेशन की मांग ठुकराते हुए मौजूदा ईवीएम व्यवस्था को पारदर्शी और भरोसेमंद बताया। नवंबर 2024 में वो सात जजों की संवैधानिक पीठ का हिस्सा रहे, जिसने अल्पसंख्यक संस्थान की परिभाषा को लेकर उन्नीस में दिए गए आज इस भाषा के फैसले को ही उलट दिया। उन्नीस सौ सड़सठ के अजीज बादशाह फैसले को पलटने के मामले में बहुमत की राय से सहमति बनी। जस्टिस संजीव खन्ना 13 मई 2025 तक भारत के प्रधान न्यायाधीश के पद पर रहेंगे। 10 नवंबर 2024 को जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ का सीजेआई के तौर पर कार्यकाल खत्म हो गया। अपने दो साल के कार्यकाल में जस्टिस चंद्रचूड़ ने कई अहम निर्णय दिए। सीजेआई के तौर पर उन्होंने जो फैसले दिए उनमें 2023 में जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 को हटाने को संवैधानिक घोषित करना, 2024 में चुनावी चंदे के लिए इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम को असंवैधानिक घोषित करना, 2024 के फैसले में एससी एसटी वर्ग में उपवर्ग बनाकर आरक्षण में आरक्षण को सही ठहराना और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के अल्पसंख्यक दर्जे को लेकर फैसले शामिल थे। सीजेआई नियुक्त होने से पहले भी जस्टिस चंद्रचूड़ सुप्रीम कोर्ट के कई अहम बेंच का हिस्सा रहे, जिसमें अयोध्या में राम मंदिर निर्माण, सबरीमाला में महिलाओं के प्रवेश का मामला, निजता को मौलिक अधिकार मानना, आधार की संवैधानिक वैधता और समलैंगिकता को अपराध न मानना शामिल था। जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ लगभग साढ़े आठ साल सुप्रीम कोर्ट के जज रहे। इस समारोह में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, कई केंद्रीय मंत्री और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश सहित अन्य लोग शामिल हुए। प्रदेश विधानसभा का सत्र 13 नवंबर से शुरू होगा। आज विधानसभा भवन में हुई व्यावसायिक सलाहकार समिति की बैठक में यह फैसला लिया गया। बैठक के बाद मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने बताया कि विधानसभा का ये सत्र 13, 14 और 18 नवंबर को रहने वाला है। इस बैठक में मुख्यमंत्री के अलावा स्पीकर हरविंदर कल्याण, संसदीय कार्य मंत्री महिपाल ढांडा और डिप्टी स्पीकर कृष्ण मिड्डा सहित विपक्षी दलों के विधायक भी शामिल हुए। वहीं हरियाणा में अब तक विपक्ष का नेता न चुने जाने को लेकर उन्होंने कांग्रेस पर निशाना साधा।
तेरह, चौदह और फिर अठारह तारीख को सेशन रहेगा, उसके ऊपर चर्चा हुई है। और महामहिम राज्यपाल महोदय का भी भाषण होगा, उसके ऊपर चर्चा होगी, सप्लीमेंट्री बिजनेस होगा, कुछ बिल भी होंगे। देखिए, क्योंकि ये विपक्ष का अपना विषय है, किसको उन्होंने नॉमिनेट करना है किसको नहीं करना है, उनका अपना विषय है। देखिए, जितना बिजनेस है उसी बिजनेस के अनुसार ही हाउस चलेगा। हाँ। अगर बिजनेस और आएगा तो और चलेगा।
वहीं कांग्रेस विधायक गीता भुक्कल व इनेलो विधायक अर्जुन चौटाला ने कहा कि प्रश्नकाल नहीं रखा गया है तो हमने सत्र की अवधि बढ़ाने की मांग की थी, जिसे स्वीकार कर लिया गया है। साथ ही हमने शून्यकाल की भी मांग की है। विपक्ष द्वारा जनता के हितों से जुड़े मुद्दों को प्रमुखता से उठाया जाएगा।
देखिए, बीएसी की मीटिंग हुई है, तीन तीन दिन का विधानसभा का सत्र बुलाया गया है। तेरह तारीख को महामहिम राज्यपाल महोदय का अभिभाषण और पहले ये था कि उसी दिन वोट ऑफ thanks, तो हमने यही बात कही है, मुख्यमंत्री जी इसमें थे और स्पीकर महोदय, डिप्टी स्पीकर, सभी मेंबर्स थे। हमने कहा है क्योंकि इस बार प्रश्नकाल नहीं है तो प्रश्नकाल ना होने की वजह से बहुत सारे हमारे जो साथी हैं अपनी आवाज़ उठाना चाहते हैं, मुद्दों को उठाना चाहते हैं, तो गवर्नर एड्रेस की अवधि को बढ़ाकर तेरह तारीख और चौदह तारीख भी कर दी गई है और चौदह तारीख को आ, जो है वोट ऑफ thanks होगा। साथ ही साथ में जीरो आवर के लिए भी हमने कहा है जीरो आवर रहे ताकि अपने मुद्दे उठाए जा सकें, क्वेश्चन आवर नहीं है, कॉल अटेंशन भी जो है वो लगाया जाए। हमने तो कहा है अठारह की बजाय अवधि को बढ़ा दिया जाए ताकि सभी को बोलने का मौका मिले।
और अठारह की बैठक फाइनल हुई है। ये तो चलो सरकार ने पहले से ही अपनी तरफ से कर रखी थी। हमारा यही सुझाव रहा लगातार कि सेशन की ड्यूरेशन को बढ़ाया जाए, या तो सिटिंग बढ़ाई जाए या ड्यूरेशन बढ़ाई जाए, ताकि नए जो विधायक चुन करके आए उनको बोलने का मौका भी मिले, उनको अपनी बात रखने का भी मौका मिले और खुल करके अपनी बात रखने का मौका मिले।
वहीं 13 नवंबर से प्रारंभ हो रहे विधानसभा के शीतकालीन सत्र के सुचारू रूप से संचालन को सुनिश्चित करने के लिए विधानसभा अध्यक्ष हरविंदर कल्याण ने आज सचिवालय में सुरक्षा समीक्षा की बैठक ली। बैठक में हरियाणा, पंजाब व चंडीगढ़ के अनेक वरिष्ठ उच्च अधिकारी भी मौजूद रहे। वहीं विधानसभा सत्र से संबंधित बैठक में पहुँचे संसदीय कार्य मंत्री महिपाल ढांडा ने कहा कि 13 नवंबर को होने वाले विधानसभा का शीतकालीन सत्र राज्यपाल के अभिभाषण के साथ शुरू होगा। पत्रकारों से बातचीत में उन्होंने कहा कि इस सत्र के लिए विपक्ष के पास कोई विशेष एजेंडा नहीं है, वो आपस में ही झगड़ रहे हैं। अब तक नेता प्रतिपक्ष का चयन भी नहीं कर पा रहा है। सदन में नेता प्रतिपक्ष का होना जरूरी होता है, तभी हम सार्थक चर्चा कर पाते हैं। लोगों को भी न केवल सरकार से बल्कि विपक्ष के नेताओं से भी विधानसभा सत्र के बारे खास लगाव रहता है और वे चाहते हैं कि उनके क्षेत्र की मांगे सदन में उठाई जाएँ, परंतु विपक्ष का कोई नेता ही नहीं है तो जनता को विपक्ष से क्या उम्मीद हो सकती है। उन्होंने कहा कि सरकार पूरी तरह से सदन चलाने को तैयार है। अनुपूरक मांगों के अलावा कुछ अध्यादेश भी सदन में पारित किए जाएँगे। इसके अलावा अन्य विधायी प्रक्रिया भी पूरी की जाएगी। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार ने सदन में एक नई परिपाटी लागू की है। इसके तहत हर विधायक को बजट सत्र हो या फिर शीतकालीन सत्र हो, बोलने का मौका दिया जाता है।
भैया ये सेशन की तैयारी के लिए था कि इसमें क्या क्या और किस तरीके से आगामी जो सेशन आ रहा है उसकी तैयारी हेतु थी। आम जनरल बात थी, कोई विशेष ऐसा कुछ नहीं था कि जो बताने की बात हो जिसमें। वो तो कांग्रेस वाले बताएँगे, उनने क्या तो नहीं चुना। असल में उनका जूतम जूत हो रहे हैं, लट्ठम लठ हो रहे हैं, फैसला नहीं कर पा रहे हैं।
पहला सेशन होगा कि जब अभी तक कांग्रेस को होश नहीं आ लिया, इनके हार का कारण इनका अहंकार है। सारे कांग्रेसी इनके वर्कर नेता सब अहंकारी हो गए थे और किसी ने सही कहा कि वह अहंकारी का सिर नीचा, तो जनता ने इनके अहंकार को देख लिया, समझ लिया, पढ़ लिया, धूल चटा दी। जनता तो दर्पण है ना, वो तो सब पारदर्शिता है वहां पे, वो बख्शती नहीं किसी को।
भाजपा के सदस्यता अभियान को लेकर छोटी टोली ने पंचकुला स्थित पार्टी कार्यालय में मंथन किया। पार्टी ने हरियाणा संगठन को 50 लाख सदस्य बनाने का लक्ष्य दिया है। इस बैठक की अध्यक्षता भाजपा प्रदेश अध्यक्ष मोहनलाल बड़ौली ने की और इस दौरान मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी, प्रदेश सह प्रभारी सुरेंद्र नागर, संगठन मंत्री फगेंद्र नाथ शर्मा, कैबिनेट मंत्री कृष्ण बेदी, महामंत्री डॉक्टर अर्चना गुप्ता, सुरेंद्र पुनिया व अजय बंसल ने चर्चा की। मुख्यमंत्री ने कार्यकर्ताओं से दिए लक्ष्य से अधिक लोगों को पार्टी से जोड़ने का आग्रह किया। बाद में मोहनलाल बड़ौली ने कहा कि प्रदेश में पार्टी से सदस्य जोड़ने का रिकॉर्ड बनाया जाएगा। राज्य के सभी बूथों पर सदस्य बनाने के लिए कार्यकर्ता घर घर जाकर लोगों से संपर्क करेंगे। साथ ही उन्होंने कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला पर निशाना साधते हुए कहा कि प्रदेश में डीएपी का पूरा स्टॉक उपलब्ध है। हरियाणा में 24 फसलें एमएसपी पर खरीदी जा रही हैं, जबकि कांग्रेस अपने शासित राज्यों में फसलें एमएसपी पर क्यों नहीं खरीद रही है। कांग्रेस के नेता आपस में ही उलझे रहते हैं।
हरियाणा प्रदेश में जो 50 लाख सदस्य बनाने का लक्ष्य हमने लिया है, उसको हम जल्दी पूरा करें और सभी कार्यकर्ता प्रत्येक बूथ पर 250 सदस्य भारतीय जनता पार्टी के नए जोड़ने का काम करें। इसके लिए आज हमने बैठक की है और हरियाणा प्रदेश मुझे लगता है जिससे तेज गति के साथ ये अभियान शुरू हुआ है, आने वाले 20 तारीख तक हम इस लक्ष्य को पूरा कर लेंगे। सुरजेवाला रोज सुबह नहा धो के तैयार होके और पूरा पाउडर क्रीम लगा के वो टीवी के आगे बैठता है और वो अनाप शनाप जो भी आता है वो बोलता है। आज हरियाणा का किसान ना खाद से कोई परेशानी है, हर जिले के अंदर खाद उपलब्ध है, सोसाइटियों में भी उपलब्ध है और एमएसपी पर हमारी हरियाणा सरकार देश की ऐसी सरकार है जो 24 फसलें एमएसपी पर खरीदने का काम किया है। और सुरजेवाला बताए कि जहां उनकी सरकारें हैं वहां कितनी फसलें एमएसपी पर खरीदने का काम किया है। अपनी जहां सरकार कांग्रेस की है वहां उसको उन्होंने चिंता करनी चाहिए।
हरियाणा सरकार ने राज्य में पंजीकृत वाहन स्क्रैपेज एवं रिसाइकलिंग सुविधा प्रोत्साहन नीति 2024 अधिसूचित की है। इससे राज्य में पुराने वाहनों के स्क्रैपिंग व रिसाइकलिंग सुविधा उपलब्ध होगी और जगह जगह कबाड़ में तब्दील हो चुके वाहनों के पुर्जों का दोबारा उपयोग हो सकेगा। इससे राज्य में इको पर्यावरण में भी सुधार होगा।
उद्योग एवं वाणिज्य मंत्री राव नरवीर सिंह ने बताया कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में एनजीटी द्वारा पुराने डीजल वाहनों की 10 व पेट्रोल वाहनों की 15 वर्ष तक पासिंग सीमा अवधि तय करने के बाद कंडम वाहनों की संख्या निरंतर बढ़ रही है और इसको देखते हुए हरियाणा सरकार ने ये निर्णय लिया है। सरकार की इस पहल से वाहनों के पुर्जों की रिसाइकलिंग होने से दोबारा से इस्तेमाल संभव हो सकेगा। इससे पर्यावरण प्रदूषित होने से बचाव होगा और अर्थव्यवस्था भी मजबूत होगी। इसके अलावा वाहन मालिकों को भी आर्थिक लाभ होगा और जनता को सड़कों, गलियों व अन्य सार्वजनिक स्थलों पर कंडम वाहनों की पार्किंग से निजात मिलेगी। उन्होंने बताया कि इस नीति को हरियाणा सरकार उद्योग का दर्जा देगी। हरियाणा में स्थापित की जाने वाली नई उद्योग इकाइयों को पूंजी अनुदान या राज्य जीएसटी में प्रतिपूर्ति दी जाएगी। राज्य सरकार स्टार्टअप्स, महिला उद्यमी तथा अनुसूचित जाति श्रेणी के उम्मीदवारों को उद्यम पूंजी निधि स्थापित करने के लिए वित्तीय सहायता उपलब्ध करवाएगी। प्रदेश के खेल मंत्री गौरव गौतम ने आज पलवल के नेताजी सुभाष चंद्र बोस स्टेडियम में आयोजित जिला स्तरीय पारितोषिक वितरण समारोह को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार ने बच्चों के सर्वांगीण विकास के लिए अनेक योजनाएं चलाई हैं। बच्चों को हर क्षेत्र में निपुण करने का प्रयास किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि बच्चों को शिक्षा के साथ साथ सामाजिक जिम्मेदारी के बारे में भी ज्ञान होना चाहिए। सभी अभिभावक अपने बच्चों को समाज के निर्माण में भागीदारी प्रदान करने के लिए प्रेरित करें। बाल कल्याण परिषद द्वारा बच्चों की छुपी हुई प्रतिभा को निखारने का कार्य किया जा रहा है।
कार्यक्रम आज जो जिला बाल कल्याण ने रखा है, मैं इनका धन्यवाद व्यक्त करता हूँ कि हमारे इलाके की प्रतिभा को हर क्षेत्र में उभारने का ये काम कर रहे हैं। मुझे लगता है आज का ये कार्यक्रम इन बच्चों को शिक्षा के साथ साथ एक सामाजिक जिम्मेदारी हो, एक समाज में आने वाले समय पे प्रेरणा का काम करें। मुझे उम्मीद है कि उसी लेवल पर ये हमारा बाल कल्याण विभाग काम कर रहा है।
जिला उपायुक्त डॉक्टर हरीश कुमार वशिष्ठ ने कहा कि जिला बाल कल्याण परिषद द्वारा बच्चों के लिए विकास के लिए एक्सटेंशन गतिविधियाँ आयोजित की जा रही हैं। बच्चों के विकास के लिए राज्य सरकार की सभी योजनाओं को प्रभावी ढंग से लागू किया जाएगा। उन्होंने अभिभावकों से कहा कि बच्चों की प्रतिभाओं को आगे लाने में प्रशासन का सहयोग करें।
देखिए तो किसी भी और डिस्ट्रिक्ट से बहुत अच्छे लेवल के आपके प्रोग्राम थे। इसके लिए मैं सभी बच्चों को, उनके अभिभावकों को और सभी टीचर्स को बधाई देता हूं जिन्होंने इस लेवल पे बच्चों को तैयार किया है। एक्स्ट्रा कोकरिकुलर एक्टिविटी में बच्चों को अच्छा कर दें, पढ़ा हम घर पे लेंगे। एक्स्ट्रा कोकरिकुलर एक्टिविटीज़ है, चाहे वो डांस कंपटीशन है, चाहे डिबेट, डिक्लेमेशंस है, क्विज है, तो इन प्रतियोगिताओं में हमारे डिस्ट्रिक्ट के बच्चे बहुत बेहतर कर रहे हैं। ये हमारे लिए खुशी की बात है।
प्रदेश के सहकारिता एवं पर्यटन मंत्री डॉक्टर अरविंद शर्मा ने गुरुग्राम स्थित हरियाणा लोक प्रशासन संस्थान हिप्पा में सहकारिता विभाग की महत्वपूर्ण समीक्षा बैठक की और अधिकारियों को सहकारिता क्षेत्र में सुधार व विकास के लिए निर्देश दिए और प्राथमिक कृषि ऋण समितियों के त्वरित डिजिटलाइजेशन की दिशा में कदम उठाने की आवश्यकता पर बल दिया। उन्होंने कहा कि पैक्स का डिजिटलाइजेशन न केवल कार्यप्रणाली को बेहतर बनाएगा, बल्कि ये किसानों और अन्य हितधारकों को भी बेहतर सेवाएं प्रदान करेगा। उन्होंने हरियाणा की डेयरी फेडरेशन को वीटा का नाम अमूल ब्रांड की तरह लोकप्रिय और विश्वसनीय ब्रांड के रूप में विकसित करने के लिए एक कार्य योजना तैयार करने का भी निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि ये कदम राज्य के कृषि और डेयरी क्षेत्र को और मजबूती प्रदान करेगा, जिससे प्रदेश में डेयरी उद्योग को गति मिलेगी। मंत्री ने कहा कि हरको बैंक की ओर से रखी गई पैक्स की समस्याओं के समाधान के लिए नीतियों पर विचार करने और सुधारात्मक उपायों को लागू करने के निर्देश दिए। उन्होंने नई सहकारी समितियों के गठन के लिए जागरूकता अभियान चलाने पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि सहकारिता से रोजगार के नए अवसर लोगों को मिलेंगे। डेंगू के मामले पर रोकथाम के लिए स्वास्थ्य विभाग लगातार अलर्ट है। इसी कड़ी में अंबाला छावनी के नागरिक अस्पताल में डेंगू के मरीजों के लिए अलग वार्ड बनाए गए हैं। नोडल अधिकारी डॉक्टर चित्रा शर्मा ने बताया कि बदलते मौसम में डेंगू से बचाव के लिए सावधानी रखना बहुत जरूरी है। ये बीमारी मादा एडिस एजिप्टाई नामक मच्छर के काटने से फैलती है और ये आमतौर पर दिन के समय काटता है। अंबाला में स्वास्थ्य विभाग द्वारा डेंगू के रोकथाम के लिए आवश्यक कदम उठाए जा रहे हैं। उन्होंने लोगों से कहा कि बुखार आने पर तुरंत डेंगू का टेस्ट करवाएं, जो कि सरकारी अस्पताल में निःशुल्क होता है। डेंगू से बचाव के लिए विभिन्न स्थानों पर फॉगिंग करवाई जा रही है और विभाग की टीमों द्वारा लोगों को जागरूक भी किया जा रहा है।
जहाँ से भी हमारे पास आ रहे हैं, चाहे वो हमारे डिस्ट्रिक्ट के हों या आसपास के डिस्ट्रिक्ट से रेफर होके आ रहे हों, उन सभी पेशेंट को हम, जिनको एडमिशन की जरूरत है एडमिट कर रहे हैं, जिनको ओपीडी बेसिस पे ट्रीटमेंट की जरूरत है उनको ओपीडी में ट्रीटमेंट पूरी सुविधाओं के साथ मिल रही है। हमारे पास सारी तैयारी है, फ्लूइड से लेके मेडिसिन से लेके और प्लेटलेट से लेके। हमारा अपना ब्लड बैंक है और जिस तरह भी जिस हिसाब से जरूरत होती है हम उसकी रिक्वायरमेंट पूरी करते हैं। और हमने मेल और फीमेल डेंगू वार्ड बना रखे हैं। इमरजेंसी में भी हमारे पास पर्याप्त जगह है और जो जो भी सावधानियां होनी चाहिए वो लोगों को भी अपने स्तर पर जो है वो फॉलो करनी चाहिए। लोगों को इसके बारे में और जागरूक होने की जरूरत है। वैसे तो ये डेंगू सबके इतने सालों से ये हर सीजन में फैल रहा है, इस बार पिछली बार से नो डाउट कम है, परंतु फिर भी इसका मरीज आ रहे हैं और उनको सफल रूप से ट्रीट किया जा रहा है।
वहीं डेंगू के रोगियों ने बताया कि अस्पताल में उनका निःशुल्क इलाज चल रहा है। डॉक्टर द्वारा उनके स्वास्थ्य की प्रतिदिन जांच कर उचित परामर्श दिया जा रहा है।
तो अभी इलाज सही हो रहा है, सही है, ठीक है अभी। इक्कीस हज़ार हो गया प्लेटलेट्स अब कल से रिकवरी हो गया है हमारा, बढ़ रहा है, तैंतीस हज़ार हो गया है अब। अब आज का फिर रिपोर्ट देखा जाएगा कितना बढ़ रहा है।
धीरज है गोवर्धन नगर में। इलाज डेंगू हुआ था मुझे। बढ़िया इलाज हो रहा है। एकदम पहले से आराम है। डॉक्टर आते हैं चेक करते हैं टाइम टू टाइम देख रहे हैं।
कृषि मंत्री श्याम सिंह राणा ने यमुनानगर के धन्नूपुरा गांव के प्रगतिशील किसान प्रदीप काम्बोज द्वारा पराली प्रबंधन हेतु अपनाई जा रही प्रणाली का अवलोकन किया। प्रदीप धान के अवशेषों को मिट्टी में मिलाकर गेहूं की खेती कर रहे हैं, जिससे डीएपी उर्वरक की आवश्यकता नहीं होती। उन्होंने बताया कि पिछले कुछ वर्षों में उन्होंने यूरिया सहित रासायनिक उर्वरकों का उपयोग काफी कम कर दिया है, क्योंकि धान के अवशेष से मिट्टी को पर्याप्त पोषण मिलता है और बिना डीएपी के भी अच्छी पैदावार हो जाती है। उन्होंने कहा कि अब मैं महंगे रासायनिक उर्वरकों पर निर्भर हुए बिना अच्छी फसल ले पा रहा हूं। इस विधि की सफलता से प्रभावित होकर कृषि मंत्री ने विभाग के अधिकारियों को राज्य में इसी तरह की टिकाऊ पद्धतियों को बढ़ावा देने का निर्देश दिया। मंत्री ने कहा, प्रदीप अन्य किसानों के लिए प्रेरणा का स्रोत हैं। उनकी ये विधि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आत्मनिर्भर भारत के दृष्टिकोण से मेल खाती है, क्योंकि यह कृषि में आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देती है और पर्यावरणीय स्थिरता में योगदान करती है। उन्होंने कहा कि सरकार मशीनों के लिए सब्सिडी देने की योजना बना रही है, जिससे किसान फसल अवशेष को प्रबंधित कर सके। साथ ही उन्होंने फसल अवशेष न जलाने वाले किसानों के लिए आर्थिक सहायता बढ़ाने की भी बात कही। केंद्र व प्रदेश सरकार कृषि क्षेत्र में आत्मनिर्भरता और तकनीकी सुधार पर लगातार जोर दे रही है, जिससे किसानों का रुझान बागवानी व प्राकृतिक खेती की ओर बढ़ रहा है। इसी कड़ी में ऑपरेशन ग्रीन योजना टॉप के तहत फतेहाबाद जिले के किसान जतिन बजाज ने आलू की खेती कर एक नई पहचान बनाई है। वे पिछले आठ वर्षों से आलू की खेती कर रहे हैं और अब 30 एकड़ में आलू की उन्नत किस्मों की खेती पर कर सालाना लाखों रुपए का मुनाफा कमा रहे हैं। उन्होंने बताया कि वे टपका सिंचाई का उपयोग करते हैं, जिससे पानी की बचत होती है और उत्पादन भी अधिक होता है। वे मुख्य रूप से कुफरी ज्योति, कुफरी चिप्सोना और लाल आलू जैसी किस्मों का उपयोग करते हैं, जिनकी बाजार में अच्छी मांग रहती है और ये लंबे समय तक खराब भी नहीं होते।
ये खेती शुरू की है तो इसके हमें रिजल्ट भी अच्छे मिल रहे हैं।
हम्म।
जो ये आलू की करते हैं हम खेती, ये नब्बे दिनों की फसल है तो जल्दी आती है, कनक के मुताबिक जल्दी आती है, मुनाफा अच्छा है इसमें।
हम्म।
इसमें कई तरह की वैरायटी है हमारे पास, सैंतीस सतानवे है, एस थ्री है, मोहन है और कई हमारे जो एग्रीकल्चर फार्मर हैं हम उनसे जुड़े हुए हैं, जो हमसे बीज लेकर जाते हैं इसका, उनको भी काफ़ी फ़ायदा हुआ है, उस चीज़ को काफ़ी लाभ उठा रहे हैं इससे करके।
हम्म।
गर्व महसूस करते हैं, काफ़ी अच्छा रुझान है और जो वैसे हमारे साथ जो आसपास की लेबर है वो काम करने आती है, उसको रोज़गार मिलता है, जो हमारा उद्देश्य है रोज़गार देना सबको।
हम्म।
पंजाब व जम्मू कश्मीर के किसान भी उनसे बीज खरीदने आते हैं। पंजाब के किसान साहिल व जम्मू के किसान राजेश ने बताया कि जतिन के खेत में लगे बीज से हमारी फसल बहुत अच्छी होती है। उनकी खेती की तकनीक हमें भी प्रेरित करती है।
साल मैं आता हूँ और आलू खरीद के लेके जाता हूँ क्योंकि इनके पास जो है कि उत्तम किस्म के जो आलू के बीज हैं वो हमें मिलते हैं। यह केवल अपना फ़ायदा के साथ साथ हमारा फ़ायदा भी देखते हैं ताकि हमारे जैसे और किसान हैं वो भी इस आलू की खेती को कर करके अपनी जो है आजीविका कमा सकते हैं।
मैं पचास से साठ बीघे की खेती करता हूँ आलू की, जो कि हर साल खेती करता हूँ और यहाँ से इनसे बीज लेके जाता हूँ मैं। और यहाँ के बीज मतलब बढ़िया क्वालिटी के मिलते हैं और अलग अलग वैरायटीज के बीज यहाँ पे मिलते हैं, तो इस करके यहाँ से लेके जाता हूँ, जो अच्छी पैदावार होती है। और इससे पहले आपको मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि अगर आप आलू की खेती करना चाहते हैं तो सबसे पहले जो हमारी ज़मीन होती है उसको अच्छे से जो उसको बुआई करनी चाहिए, ठीक है। और उसका मतलब हमें मिट्टी है उसकी भी जांच करवानी चाहिए कि क्या हमारी जो मिट्टी है वो आलू के लिए उपयुक्त है या नहीं। और उसके बाद में उसके अंदर बढ़िया से जुताई करनी चाहिए आलू की ज़मीन को अच्छे से।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कार्यस्थलों, स्थान प्रबंधन, सर्वश्रेष्ठ कार्य व्यवहार को बढ़ावा देने और लंबित मामलों के अधिकतम निपटान पर ध्यान केंद्रित करने संबंधित विशेष अभियान 4.0 की सराहना की है। इस विशेष अभियान के परिणाम स्वरूप वर्ष 2021 के बाद से कचरा बेचने से राजकोष को दो हज़ार तीन सौ चौंसठ करोड़ रुपए का राजस्व अर्जित हुआ है। केंद्रीय राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह की एक सोशल मीडिया पोस्ट का उत्तर देते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि अभियान की सफलता दर्शाती है कि सामूहिक प्रयासों से ठोस परिणाम प्राप्त किए जा सकते हैं और स्वच्छता तथा आर्थिक विवेक को प्रोत्साहन दिया जा सकता है। उन्होंने ये भी कहा कि कुशल प्रबंधन और सक्रिय प्रयासों के अच्छे परिणाम प्राप्त हुए हैं। दरअसल केंद्रीय कार्मिक राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने कहा कि स्वच्छता को संस्थागत बनाने और सरकारी कार्यालयों में लंबित मामलों को कम करने के लिए विशेष अभियान 4.0 भारत का सबसे बड़ा अभियान है। इसमें कई बेहतरीन अभ्यास एवं उपलब्धियां देखने को मिली हैं। उन्होंने बताया कि विशेष अभियान के तहत पाँच दशमलव नौ सात लाख से अधिक स्थलों पर स्वच्छता अभियान चलाए गए और इसके परिणाम स्वरूप प्रभावी कार्यालय उपयोग के लिए 190 लाख वर्ग फुट जगह खाली हुई। गोवा की भूमि के जीवंत रंग सिनेमा की चकाचौंध के साथ सहज रूप से मिश्रित होते हैं, जहां दुनिया के हर कोने से कहानीकार अपनी कला का प्रदर्शन करने के लिए एक साथ आते हैं। गोवा में 20 नवंबर से शुरू होने वाले पचपनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव उभरती प्रतिभाओं पर केंद्रित होगा। यह जानकारी सूचना और प्रसारण मंत्रालय के सचिव संजय जाजू ने दी। उन्होंने कहा कि इस बार फ्यूचर is now पर महोत्सव का फोकस रहेगा। फोकस देश इसी में एक महत्वपूर्ण खंड है जो किसी चयनित देश की सर्वश्रेष्ठ समकालीन फिल्मों का ध्यान केंद्रित करने के लिए समर्पित है।
उन्होंने जानकारी दी कि ईफी के पचपनवें संस्करण में ऑस्ट्रेलिया को फोकस देश के रूप में नामित किया गया है।
Consumer of content, and we aspire to be the net exporter of content from our country. And we all know that the content that we make in our country entertains us, educates us, and the content that we make in our country is made at one millionth of the cost at which the content is made outside. This festival being called as, as the sub-themes as, Future is Now. The emerging voices that actually shape the future of our cinema and also of our country.
वहीं सूचना एवं प्रसारण राज्य मंत्री डॉक्टर एल मुरुगन ने ईफी की सराहना करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आत्मनिर्भर भारत की दिशा में ईफी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कान जैसे विभिन्न फिल्म महोत्सव जैसी सुविधाएं दे रहा है।
Festival is one of the largest festival in the international level. Our IFFI, you can compare with Cannes or some other festival. More than Cannes festival you are getting here on Atmanirbhar Bharat. So we are our Prime Minister's vision. What facilities you are you need the international level, the same facilities we are giving in, in the, in the IFFI, IFFI uh, at Goa.
Ayushman Bharat प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के विस्तार होने के बाद देश भर में 70 साल से अधिक उम्र के बुजुर्गों में इसे लेकर काफी उत्साह देखा जा रहा है। इस योजना में बुजुर्गों को शामिल किए जाने के एक सप्ताह के भीतर ही दो लाख सोलह हजार से अधिक नए लाभार्थी इससे जुड़ गए हैं। इस योजना के तहत प्रत्येक लाभार्थी को पांच लाख रुपए तक के निःशुल्क इलाज की सुविधा दी जाती है, जिससे बुजुर्गों को चिकित्सा खर्चों का बड़ा सहारा मिला है। नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के आंकड़ों के मुताबिक इस विस्तार के बाद इससे अधिक नए लाभार्थी केरल से जुड़े हैं, जहां तिहत्तर हजार एक सौ तिरानवे बुजुर्गों ने आयुष्मान योजना का लाभ उठाया है। इसके बाद मध्य प्रदेश में पैंतालीस हजार तीन सौ पाँच, उत्तर प्रदेश में चवालीस हजार पाँच सौ सैंतालीस बुजुर्गों ने अपना पंजीकरण करवाया है। कर्नाटक में ग्यारह हजार छह सौ तेरह और हरियाणा में ग्यारह हजार छह सौ दस बुजुर्ग इस योजना का हिस्सा बने हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस योजना का दायरा बढ़ाए जाने की घोषणा के बाद बुजुर्गों में इस योजना को लेकर सकारात्मक प्रक्रिया मिल रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज गुजरात के वड़ताल में श्री स्वामी नारायण मंदिर की 200वीं वर्षगांठ समारोह में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हिस्सा लिया। अपने संबोधन में प्रधानमंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री ने ये भी कहा कि भगवान स्वामी नारायण ने कहा है कि स्वामी नारायण की प्रेरणा ने आज़ादी के समय भारत को पुनर्जीवित किया। पीएम मोदी ने निहित स्वार्थ के लिए देश को बांटने की साजिश का भी जिक्र किया। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वामी नारायण परिवार से जुड़े संत महात्माओं से प्रयागराज में होने वाले आगामी महाकुंभ का दुनिया भर में प्रचार प्रसार करने का भी आग्रह किया।
के पीछे क्या सामाजिक सोच रही हुई है, वहाँ लोगों को शिक्षित करें। और जो भारतीय मूल के नहीं हैं, विदेशी लोग हैं, उनको समझाएँ ये क्या है और कोशिश करें कि विदेश में आपकी एक एक शाखा कम से कम सौ विदेशी लोगों को बड़ी श्रद्धापूर्वक ये प्रयागराज का कुंभ मेला के दर्शन करने के लिए ले आइए। पूरे विश्व में एक चेतना प्रगटाने का काम होगा और ये आप आसानी से कर सकते हैं।
श्री स्वामी नारायण मंदिर की 200वीं वर्षगांठ समारोह के अवसर पर प्रधानमंत्री ने 200 रुपए का चांदी का सिक्का और डाक टिकट भी जारी किया। समाचारों में आज इतना ही। नमस्कार।